वाँसका दोस्तों वेलकाम टे और वंडे एक्जाम क्लासे देकि आपके रेलवे गुरुप डी और इंटी पीसी टू एक्जाम की तयारी के लिए हमने आपके लिए साइंस एस्पेसल की स्रीज को इस्टार्ट किया है आज हम आपको रेलवे द्वारा पिछली एक्जाम में पूछे गए 30 महत्वपूर साइंस के कोशन करने जा रहे हैं इस सारे कोशन आपके आने वाली एक्जाम के लिए वेरी वेरी मोईस्ट इवान कोशन है क्योंकि science से बहुत जुरूरी है अगर आपको railway का किसी भी exam को निकालना है यह हमारा 14 number set है इसके पहले भी हमने आपको news science special नाम से एक आपको playlist में folder बना दिखेगा उसमें 13 वीडियोज करा चुके हैं आप लोग उनको भी जा करके देख सकते हैं आज कर देखी पहला question है यह दि कोई चिकिसक एक मिनट में 80 धड़कने गिनता है तो धड़कनों की आवरती कितनी होगी आपको बताना है चली प्रयास करिए आप लोग देखी धड़कन कौन करता है दिल धड़कन करता है तो चिकिसक ने किसी व्यक्ति के दिल की धड़कन को गिना आए कि एक मिनट में 80 बार धड़कता है तो धड़कनों की आवरती कितनी होगी आवरती की परिभासा क्या होती है एक सिकेंड में किये गए दोलोनों की संख्या या फिर कमपनों की संख्या को हम लोग आवरती कहते हैं तो यहाँ पर देखिए एक मिनिट में कितने सिकेंड होते हैं साथ सिकेंड होते हैं तो साथ सिकेंड में कितनी बार कमपन कर रहा है दिल असी बार कर रहा है तो एक सिकेंड में आपको निकालना है क्योंकि एक सिकेंड में किये गए कमपनों की संख्या कोई हम लोग आवरेती कहते हैं 80 बटे 60 हो जाएगा 0 से 0 कर जाएगा 8 बटे 6 मतलब कि 4 बटे 3 और 4 बटे 3 का मतलब है 1.33 तो 1.33 कहाँ पर लिखा गया है तीसरे आप्सन में आवरेती की जो यूनिट होती है वो हर्स होती है तो सही आप्सन होगा तीसरा वाला आप्सन अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा अगर आप लोग पहली बाद चनल पर आयों तो नीचे आपको लाल रंकी सस्काइब की बटन देखिए कुसे दवाकर लाल से काली कर दीजेगा ताकि आपके पास सबसे पहले पहुंच सके दूसरा कोशन है गुरुत्ती तरड़ जी का मान किस पर निर्भर करता है ये चार चीए दी गई है इसमें से बताना है किन किन पर गुरुत्ती तरड़ का मान निर्भर करता है और निचे चार आपसन है, उसको आप चूज कर सकते हैं, प्रियास करिए, गुरुत्ती तोड़का फर्मूला क्या होता है, इसमाल जी बराबर होता है, कैप्टल जी, M E upon R E, स्क्वायर होता है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर E का मतलब अर्थ है, ठीक है, तो इसमाल जी बरा M से मास है, E से क्या है, आर्थ है, मतलब अर्थ का जो मास है, उससे हम लोग M E लिखते हैं, और रेडियस आप अर्थ, R E लिखते हैं, इसका स्क्वायर है, तो इन तीन चीजों पर निर्भर करता है, तो पहले वे देखिए, गुरुत्त्वाकर्शन निताक पर निर्भर कर करना है, जहाँ पर C लिखा है, उसको आप नहीं सही करेंगे, तो कौन सा अप्सन सही होगा, पहला वाला अप्सन सही होगा, तीसरा कोशन है, यदि U बराबर 0 मीटर पर सेकेंड, A बराबर 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और T बराबर 5 सेकेंड आपको दिया है, तो V की व ठीक है, यहाँ पर V आपको निकालना है, U आपको 0 दे रखा है, A कितना दे रखा है, 5, एकसेलरेशन आपको 5 दे रखा है, और समय आपको 5 दे रखा है, तो कितना उत्तर आजाएगा, यह तो 0 है, 5, 25, 25, और 25 किस में आएगा, मीटर पर सेकेंड में आएगा, ठीक है, तो म उनिट में कहां पर गलती की गई है तो पहले वाले आप्षन को आप सभी करेंगे चौथा कोशन है अश्टकों का नियम किवल कहां तक लागू होता था यह चार आप्षन आपको दी गए करने का प्रयास करिए अश्टक के नियम किस ने दिया था नियम ने अश्टक का नियम दिया था कब दिया था 1866 में दिया था उस समय तत्तों की संख्या जो थी वो 56 थी 56 ही तत्तों मौझूद थे उसे के आधार पर अश्टक का नियम बनाया गया था तो अश्टक का नियम जो था वो संगीत के स्वरसे प्रभावित हो करके बनाया गय यहां पर देख रहे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ तो सातमें तत्यों के में फिर से जो आठवा तत आएगा वो पहले के नीचे रखा जाएगा तो फ्लोरीन फिर नीचे आजाएगा आठवा ततों यही अश्टक कर नियम है इसके बाद सोडियम, मेगनीसियम, एल्मोनियम, सिलकान, फासफोरस, सलफर, गलोरीन, पोटेसियम, कैलसियम तो जो अश्टक कर नियम था वो यह कहता था कि जो आठवा तत होगा उसके गुड़ पहले के समान होगे मतलब फ्लोरीन के गुड़ हाइड्रोजन के समान होगे chlorine के गुργ, hydrogen और fluorine के समान होगे, मतलब यह समों के तथ जतने भी होगें, उन सबके ALL का नियम और एक समान होगें, जब दूसरा 8 के नीचे आया, तो उसके भी गुड जो lithium, sodium, potassium गुर एक समान होगे, berelium, magnesium और calcium के गुड एक समान होगें, लेकिन केलसियम के बाद में इनकी जो अश्टक का नियम था वो लागू होना बंद हो गया फिर आगे जो इन्होंने बताया कि गुड एक समान होंगे एक ही समू के तो फिर आगे मैच नहीं कर रहा था तो यही पूछना चाहरा है अश्टक का नियम केवल कहां तक लागू होत पांचवां कोशन है जीव जगत का पांच वर्गों में वर्गी करण किस ने किया था फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किस ने किया था अरस्तू, विटकर, लीनियस, डार्विन ये चार आप्सन दी गए तो पांच जगत प्रणाली जो दी थी, वो दी थी विटकर महोदय ने कब दी थी? नाइन्टी सिस्टी नाइन में दी थी और वो पांच जगत में कौन कौन से जगत आते हैं पहला आता है मोनेरा, लिख लीजेगा मोनेरा, प्रोटिस्टा, पादप, कवक, एनिमेलिया ठीक है जो पांच क्रासिफिकेशन किये थे, मतलब कि पांच जगत प्रणाली की जो खोच करता है वो हिटकर महोदय माने जाते हैं, नाइन्टी सिस्टी नाइन में ठीक है याद रखेंगे आप लोग, दूसरा आपसन सही आपसन है चैटमा कोशन है, एक वस्तु को ऊपर की और फेका जाता है या 100 मीटर की उचाई तक जाती है और फिर फेकने वाले की पास वापस आ जाती है तो इन चार आपसन में से आपको बताना है कौन सा आपसन सही लग रहा है जैसे कि समझे, किसी वेक्ति यहाँ पर नीचे कोई वक्ति प्रथिवी पर खड़ा है उसने क्या किया, एक गेंद को ऊपर को फेका और फिर गेंद वापस आ गई उसी के हाथ पर तो 100 मीटर गई और 100 मीटर वापस आई समझ गए, 100 मीटर उपर जाएगी मुझ आई तक फिर वापस भी आएगी तो आपको बताना है कि विस्थापन कितना होगा या फिर दूरी बताईए, दूरी और विस्थापन पर ही चर्चा की गई है अगर हम लोग दूरी की बात करेंगे तो 100 मीटर गई और 100 मीटर आई तो दूरी इसने चली 200 मीटर ठीक है लेकिन आपको समझना है कि 200 मीटर तो कहीं पर लिखा नहीं गया दूरी में विस्थापन को चेक करता है विस्थापन एक सदिस रासी है तो विस्थापन में क्या आपको देखना होता है दिसा देखनी होती है और साथ साथ प्रारंभिक पॉइंट जो है और अंतिम पॉइंट के बीच की दूरी देखनी है तो जहां से फेका था वहीं पर वापस आ गया इसका मतलब विस्थापन इसका सूने होगा कौन सा आपसन सही आपसन होगा लाश्ट वाला आपसन सही आपसन होगा तो यहीं अंतर है विस्थापन और दूरी में विस्थापन जो है अगर जहां पर से चलना स्टार्ट किया है वहीं पर घूंग कर आप वापस आगें तो विस्थापन सूने होगा जबकि दूरी तो आपने बहुत चली है लेकिन विस्थापन उसका सून होगा क्योंकि विस्थापन सदिस रासी है इसमें पडिमाड और दिसा दोनों की ओ सकता होती है इसलिए परिमाड में इसका जो परिमाड होगा वो सून होगा क्योंकि दिसा को दे करके इसमें आप परिमाड को निकालेंगे साथवां कोश्चन है एक नूटन किसके बराबर होता है चार आपसाने कनफ्यूज करने का प्रियास किया आपको Newton कोई फार्मूला याद करिए F बराबर MA होता है Force बराबर MA मतलब की Mass Multiply Acceleration ये तो Newton हो जाएगा एक Newton रखना है तो Mass को हम लोग एक रख लेते हैं और Acceleration को भी एक रख लेंगे तो इसकी unit को आप लोग देख लीजिए Mass की unit केतनी होता है KG होती है Acceleration क्या होता है Meter per second square तो per second जब उपर जाएगा तो इसकी power minus 2 आजाएगा तो जहाँ पर भी KG M इसकी power minus 2 लिखा होगा वही option सही option होगा तो दूसरे option लिखा गया है तो किसी फार्मूले को देख करके आप आसानी से इसकी विमाओ को निकाल सकते है या फिए unit को निकाल सकते है दूसरा वाला option सही option होगा आठवा question है मिंडलीप की आवर्त सानी में कितने समूँ है ये चार आपसन आपको दी गए तो सबसे पहले अगर predictable को किसी ने विश्तिक ढग से लगाया था तीरिस्तर तत्तों खोजे गए थे ठीक है याद रखेंगे आप लोग तो आपसे पूचा गया है कि कितने समूँ थे उससमें मिंडलीप की आवर्त सानी में तो चलिए सबसे पहले आपको मिंडलीप की पुरानी वाली आवर्त सानी को चाने का प्रयास करते हैं तो यह देखिए मिंडलीप की आवर्त सानी है इसको आप ध्यान सा देखेंगे तो यहां पर देखिए कहीं कई पर इन्होंने प्रिश्णवाचक मार की दे रखा है मतलब की मिंडलीप को इसलिए महान वेगानिक माना जाता है क्योंकि जब इन्होंने प्रिटरी टेबल बनाए थी अपनी तो तत्तों की इस्थान खाली जगा छोड़ करके चले गए थे और बताय थे कि भविस्त में यहां पर तत्तों खोजा जाएगा और उसका इस्थान जो है वो यहीं पर निश्चित करके भी गए थे तो इसलिए मिंडलीप को महान वेगानिकों में गिना जाता है अब देखते हैं मिंडलीप की आवर्षानी जो 1869 ने वनाए गई थी इसमें हम लोग आवर्थों की संख्य की बात करें तो आवर्थ कैसे गिनते हैं आप 36 ला आठ वरग थे यहा फिर आठ समू थे तो आप से पूछता कितने समों है आठ समू है जब भी आवर्थ पूंचेगा तो छै को आप लोग सही करिए तो चलिए इसकी उत्तर को देख लेते हैं सही आपसन कौन सा आपसन होगा पहला वाला आपसन सही आपसन होगा नवा कोशन है यह दो प्रतरोधों में समान विवांतर मौझूद है तो वह किस क्रम में जुड़े होंगे ठीक है चार आपसन है जैसे कि आप जानते हैं कि जो प समांतर क्रम में जुड़ते हैं सही आपसन इसका दूसरा आपसन है तो आप देखते हैं कि जब समांतर क्रम में जुड़ते हैं इस प्रकार से इसका डाइग्राम बनता है अगर हम महां लिजे आर वन आर टू आर थ्री तो यहां पर पॉइंट देखेंगे यहां पर जो विव समान विवानतर होता है किसमें समाथ्र इंतले छूड़े होते हैं लेकिन जब शर्णिकरम मे को मिया थारा महीन समान होती है और समीर करद्र वन्हान होता हैं यह दोनों बाते आपको याद रखना है कौंसा आपनें दूसरा वला आपसन सही आपसन होगा दस्वा कोशन है जल और अन्य पदार्थों से रंगेन असुद्धियां और बुरी गंधों को असोसित करने के लिए कारबन के निमली कित में से किस आपर रूप का उपियोग किया जाता है यह चार आपसन है जैसी कि आप एकजांपल समझें गंडे से चिनी बनती है और चिनी आप देखते होंगे कि विलकुन सफेद होती है उसमें किसी प्रकार की गंध नहीं होती है और नहीं कोई असुद्धी होती है तो वहाँ पर किस चीज का इस्तमाल किया जाता है तो चारकोल का इस्तमाल किया जाता है कारवन का एक आपर रूप है जो चारकोल अलग अलग प्रकार के होते है कास्ट चारकोल होता है बोन चारकोल होता है चिनी चारकोल होता है रख्त चारकोल होता है इस प्रकार से कई प्रकार के चारकोल होते है तो जो चिनी बनती है वो किस चार कोल का निर्माड से बनती है किस से उसकी असुदिया और बुरी गंदों को असुषित किया जाता है तो अस्ती चार कोल का उपयोग किया जाता है अस्ती चार कोल से चिनी का निर्माड होता है तो अभी हम लोग बात करेंगे तो चार कोल ही इ के बारे में चर्चा की गई है गया नवर कोशन है यहां पर देखिए आपको चार आपसन दिए गए इन चार आपसन में से आपको चूज करना है कि वह मुक तुर्जा कौन सी है जब एक इलेक्टरान अपने उदासीन गैसी परमाड में जोड़ा जाता है तो उसे क्या नाम द आपसन होगा तीसरा आपसन सही आपसन होगा तो आप लोग बताईएगा कि इलेक्टरान बंदुता अगर हम लोग आवर्स आने की बात करेंगे तो सबसे ज्यादा किस की होती है किस तत्यों की इलेक्टरान बंदुता सबसे ज्यादा होती है अगर हम लोग आपसन की बात क कुछा गया है 12 Southern question है इस आर्एक में क्या प्रदर्सित कर रहा है यह जो आर एक हैं यह क्या चीज को प्रसित कर रहा है यह चार आपसन आपको नीचे दिए गये हैं तो आप 4 आप्सन में देख करके समझ पा रहे होगे कि यह बंद परिपत है कि खुला परिपत है चलिए सोचने का प्रयास करिए कि परिपत आपको कैसा लग रहा है अब देखिए अगर ये बंदी परिपत होता तो इसमें विद्दुत का प्रवा हो रहा होता एक विद्दुत की वायर लगी होती इधर उदर ठीक है तो ये बंदी परिपत नहीं है बंदी इधर भी लौट रहे हैं तो इनकी जो गति है वो खुले परिपत में हैं इलेक्टरान जो हैं वो सोतंत रूप से घूम रहे हैं को कि इधर भी जा रहे हैं इधर भी जा रहे हैं और इसमें विद्धुत का प्रवाग होई नहीं रहा हैं तो खुले परिपत में इलेक्टरानो वर्ग से तो हम लोग पहले वाले समों को उठा करके आपको समझाने का प्रयास करते हैं हमने पहले समों के सारे तत्यों को देखते हैं हाइड्रोजन लीथियम सोडियम हलीना करे रब से फरयाद ठीक है इस प्रकार से हिलियम लीथियम सोडियम पोटैसियम रूबीडियम सीज को ले लिया अगर हम नीचे की ओर आते हैं तो उसमें देखेंगे धात्वी जो गुड़ होता है वो इनका बढ़ता जाता है यह सारी धात्वें और जतना नीचे तक आएंगे इनका धात्वों का गुड़ जो होगा वो बढ़ता जाएगा परमाड त्रिज्जा की बात क्योंकि यहां पर से आप केंदर से अगर तिज्ज्जा देखेंगे तो बढ़ती चली जाएगी तो परमाड तिर्ज्जा भी बढ़ता जाएगी गोगी तो स्युख्ता नहीं बढ़ती यह है है तो दूस्रे समुगता की नीजिऽ की और धोने कि स्कारण से उठवन होती है ऑनुद तरंगे होती हि ए बहुत देशामिघ कोeren क्या में इस तो आज एक तिरूद प्रेंग होती है और वहाद काती है नौसी आंपने क्या है यह दोनों आपके एक्जामें बहुत confusion करता है प्रेकास कैसी होती है अनुप्रस्त और धोनी कैसी होती है अनुदेर्द मैंने आपको याद भी कराया था कि प्रा देखिए प्रेकास का प्रा देखेंगे तो अनुप्रस्त आ रहा है तो अनुप्रस्त रंग होगी और धोनी का आधा धा देखेंगे तो अनुदैर धा आएगा इस प्रकार से आपको कभी भी confusion नहीं होगा ठीक है याद रहेगा आपको पन्दनेवर कोशन है कैंबियम को क्या कहा जाता है ये चार आपसन दिए गए आपको करने का प्रयास करिए हमने आपको बताया था कि पादप उतक दो प्रकार के होते हैं एक आपका विभाज्योत्मक उतक एक इस्थाई उतक ठीक है तो विभाज्योत्मक उतक भी तीन प्रकार के होते हैं पहला होता है स्रिस्थस्त विवाज्योत्मकूतक, दूसरा होता है पार्स विवाज्योत्मकूतक, इसका सही आप सुनोगा पहला वाला आपसन, जैसे कि आप देखते होंगे पेड़ होता है, तो पेड़ में एक प्राथमिक विरद्धी होती है, जैसे कि जड़ नीचे की ओर और बढ़ता है और तना ऊपर की और बढ़ता है लेकिन जो उसकी साखाएं होती है वो पार्स मतलब किनारे की और बढ़ना इस्टार्ट होती है तो किनारे की और बढ़ना इस्टार्ट होती है किस कारण से होती है कैम्बियम के कारण होती है पार्स विभाज जोत्मक उतक के क काड़ होती है इसलिए सएओस रटोगा तो ठीक है याद रहेगा यह दोतीयक ब्रद्धी सरोथ होती है कैम्भियम जो होती है वह दोतीयक ब्रद्धी प्रात्मिक तो आपको मालूम कि नारे की और पार जो ले जाती है वह काम होता है किसी भी कल्प में खरइल टेसे कीर और करेंगे तोंगो प्सकान के अबर रूप हैं सबसे पहले समझें कि अपर रूप क्या होता है कोई भी तत्व जो होता है वह वो अलग अलग रूपHow魔 अलग-अलग जगा पर पाया जाता है जैसे की क्रिष्टलीए अपर रूप होता है और एक क्रिष्टली अपरूप होता है थीक है आपसे आक्रिष्टली वाला वो एक निश्चित ज्यामती सरचना होती है, जैसे कि किस्टली अपर रूपों में हीरा को रखा जाता है, हीरा की सरचना जो होती है, निश्चित होती की चतुस फलकी होगी, ग्रेफाइड को रखा जाता है ग्रेफाइड की सरचना सटकोडी होती है फुलरीन को रखा जाता है फुलरीन की सरचना फुटबाल जैसी होती है तो किस्टली अपर रूपों में हीरा ग्रेफाइड फुलरीन जैसे तत्तों को रखा जाता है आग किस्टली में कारवन एक नि कोशन निष्चित नहीं होती है तो सही प्सन, कौन सा प्सन होगा तीसरा प्सन सही प्सन होगा सतहने कोशन के कौन सा प्दफ प्रोटिष्था से समन्दित नहीं है इस लिए चार अप्सन right, मैंने आपको बतायान कि हुट कर महोदे ने नाइंटी सिस्टी नाइन में फाइब किंगडम प्रणाली दी थी उसमें पांच जगत में बाटा था मोनेरा पुर्टिस्टा पादप कवक एनमेलिया तो आप से पूछा किया कौन सा पादप प्रोटिस्टा से सम्मधित नहीं है तो इसका सही आप सनोगा इस्ट या खमीर ये कवक में आता है कौन सा आप सन सही होगा दूसरा वाला आप सन सही आप सनोगा East या खमिर का हम लोग किसमे प्रियोक करते हैं एलकोहल के उद्धोग में जो दारू बनाने का उद्धोग होता है उसमें काम करती है डबल रोटी पाव रोटी जो होती है उसमें East का इस्तमाल किया जाता है ये एक मृतोप जीवी है जो एक कोस्त की होता है तो सही आपसन होगा दूसरा वाला आपसन अठारना मेरा कोशन है विद्धूत आवेस की SI unit क्या है ये चार आपसन आपको दिये गए है कुलाम, एंपियर, वाट, ओम बताइए क्या आपको सही लग रहा है विद्धूत आवेस जिसे हम लोग क्यूं से लिखते हैं और इसकी unit होती है, कुलाम होती है पहला वाला आपसन सही आपसन होगा एंपियर, एंपियर किसी एकाई है, धारा की धारा को हम lost Меня मापते हैं वाट किसी है, सक्ति की हम लोग वाट में मापते हैं ओम में किसको मापते हैं प्रतिरोध, प्रतिरोध को हम लोग ओम में मापते हैं, ठीक है, तो सारे चीज़ों को याद कर लीजेगा, अलगलग सेट में आपके अलगलग कोशन पूछे जाएंगे, जैसे कि हमने आपको पिछला वाला 13 हमा सेट कराया था, उसमें पूछा गया तक विवांतर की यूनिट कितनी होती है तो विवांतर की यूनिट जो होती है वो वोल्ट होती है ठीक है वो भी आपको मैंने पिछले वाले वीडियो बताया था उन्हें इस नवर कोशन है पांच केजी के खतोड़े को आठ मीटर की उचाई तक उठाया जाता है तो इसकी इ बराबर होता है potential energy बराबर होता है MGH यह फर्मुला होता है जहां पर M की value 5 kg दे रखी है G की value आपको 10 meter per second square कोश्टक में दे रखी इसको रख लीजिए height आपको 8 meter दे रखी है तो 8 से multiply कर लीजिए 5, 8, 40 और 1, 0 और और उर्जा जो होती है जूल में होती है तो कौन सा option सही option होगा तीसरा वाला option जो है वो सही option होगा वैसे देखिए तो 4 आपसन में 4, 400 होएं अगर आपने दिमाग लगाया होगा तो उर्जा हमेशा जूल में होती है तो जूल में होती है इसका मतलब लगाईये ही नहीं यूनिट से इसको आप सही कर सकते हैं तीसरा वाला आपसन सही आपसन है बीस नमर कोशन एक परमाण त्रिज्जा एक समू में और आवर्त में कैसे बढ़ती है या घड़ती है आपको बताना है हमने आपको बताया कि समू में अगर आप देखेंगे वर्ग में उपर से नीचे की ओर आएंगे तो कोशो की संक्या बढ़ती जाती है पहले वाले में एक कोश दूसरे वाले में दो कोश तीसरे वाले में तीन कोश इस प्रकार से कोशो की संक्या बढ़ती जाती है अगर कोसों की संख्या बढ़ेगी तो आप ही सोचिए कि जो परमाणों की तरिज्जा होगी वो भी तो बढ़ेगी तरिज्जा वाई कैसे निकालते हैं आपके इंदर से बाहरे वाले जो हमारा कोस होगा उसकी बीच की दूरी आप निकालेंगे तो जब कोसों की संक्या बढ़ती जाएगी तो परमाणों की त्रिज्जा भी तो बढ़ेगी तो समो में परमाणों की त्रिज्जा बढ़ेगी और आवर्त की बात करेंगे आवर्त में कोस नहीं बढ़ते हैं उसमें इलेक्ट्रांस बढ़ते हैं तो इलेक्ट्रांस बढ़े कौन सा आप्षन सही होगा दूसरा वाला आप्षन सही आप थीक है इस प्रकार से आप ध्यां रखिएगा देख लिजे एक बार और याद कर लिजेगा। 21 नंबर कोशन है एक विलियन में 950 ग्राम पानी में 50 ग्राम समान नमक होता है। विलियन में द्रवमान प्रिस्तत द्वारा द्रवमान की संदर में सांद्रता आपको वतानी है, स्बार्णा करना है 50 g नमक है 950 g पानी में, तो स्बार्णी पानी में तो स्बार्णा वताये कितनी होगी कैसे करेंगे देखी 50 ग्राम नमक है और टोटल अगर हम विलियन की बात करेंगे तो विलियन टोटल कितना क्राम का है 950 ग्राम पानी है और 50 ग्राम सामान नमक है तो टोटल विलियन 1000 ग्राम का है जिसमें नमक 50 ग्राम है इसी प्रेकार से आपको सांदर्ता निकालनी है 50 बटे 1000 गुड़ी 100 परसेंटेज के लिए 100 0 से 2-0 कट जाएंगे 1-0 यहां से कट जाएगा तो 5% निकलेगी तो नमक की सांदर्ता जो होगी उस विलियन में 5% होगी कौन सा अपसन सही अपसन होगा दूसरा वाला अपसन सही अपसन होगा 22 नमर कोशन है कार्मन के निम लिखित अपर रूपों में सही विश्व को आपको चुनना है अगर आपने पिछला वाला कोशन जो अपर रूप का आया था उसको आपने मेरा ध्यान से सुना होगा तो ये कोस्टन आप आसानी से लगा लेंगे एक ही सेट के आपको सारे कोस्टन करा रहा हूँ तो एक ही सेट का कोस्टन है देखी दो प्रेकारों से पूछा गया उसी सेट में कोक, चारकोल, कार्मन, बलेक मैंने आपको बताए अपर रूप दो प्रेकार के होते हैं एक क्रिस्टली अपर रूप एक अक्रिस्टली अपर रूप तो क्रिस्टली अपर रूपों में ग्रेफाइड आता है हीरा आता है फुलरीन लिखके आ जाए या बलक मास्टर लिखके आ जाए फुलरेंज, C60 कहते हैं से तो यह सबी जो सनरचनाएं होती है वो क्रिष्टली अपर रूपों में आती है तो ग्रेफाइड क्रिष्टली अपर रूप है बाकि कोक, चारकोल, कार्बन, बलेक जो हैं आग क्रिष्टली अपर रूपों में आते हैं कोकि इंकी सरचना जो होती ह वो निस्चित नहीं होती है जबकि ग्रेफाइड मैंने आपको बता है कि सट कोडी होता है हीरा चतुस फलकी होता है फुलरेंज जो होता है वो फुटवाल की आकरती का होता है तो इस प्रकार से इन सब की आकरती निस्चित होती है जबकि कोक चार कोर कार्बन बलेक जो होते प्रोटाम खरियोगी तो यहां से स्टार्टिंग होती आवर्साने की पहला हाइड्रोजान से ही स्टाटिंग होती है हम लोग पहले आवर्स को पढ़ते हैं हलीना करे attempts सबसे पहले आपको मिलता है सबसे पहले आपकी तो हाइड्रोजन जिसका आगर हम लोग पुराणी स्टूजण के हैं वह बताने का प्रयास करेंगे तोविस नमर कोशन है पौधे के एक हिस्से का गुरुत्वा करसण से प्रेदी समय बढ़ने को क्या कहा जाता है इस चार आपसंद दिये गें देकि पौधे के अगर हम लोग दो मेन भाग की बात करें एक तना की एक जड़ की तना जो होता है वो ऊपर की ओर बढ़ता है और जड़ जो होती हो नीचे की ओर बढ़ती है और आप जानते हैं प्रतिवी जो है वो गुरुत्वा करसण बल जो है नीचे की ओर लगाती है तो जो जड़ होती है वो किधर की ओर बढ़ती है ग्रेवटो पिजमी की तरफ बढ़ती है मतलब कि गुरुत्वान वर्तन गुरुत्वान वर्तन और भी प्लस का धन गुरुत्वान वर्तन की तरफ जड़े बढ़ती है और रीड गुरुत्वान वर्तन की तरफ तना वर्ता है क्योंकि जी नीचे की ओर लग रहा है तना जो है ऊपर की ओर बढ़ता है इसलिए इसमें रीड ग्रेवटो पिज में लगता है तो यहीं आप से पूछ रहा था पौधे के एक हिस्से का गुरुत्वा करसर से प्रेदी 6 सिकेंडे में भूमी पर गिरती है तो भूमी पर गिरते समय कार की गति क्या होगी आपको बतानी है जैसे कि कोई धलान है माली धलान से कार गिर रही है उपर से नीचे की ओर तो सबसे पहले अगर उपर से नीचे की ओर कार गिरती है तो उपर जो होता है प्रारंभिक ले का यूज़ करेंगे Newton के गतिके प्रतम नियम का ही यूज़ करेंगे V बराबर U प्लस जहांपर 80 था वहांपर GT हो जाएगा क्योंकि अगर linear motion होता है तो हम लोग 80 का प्रियोग करेंगे अगर उर्ध्वादर ऊपर या विज़े का motion होता है तो हम लोग gravitation force मतलब G का यूज़ करेंगे तो यहां पर आपको V की value निकालनी है और जो प्रानम्भीक वेग है वो तो 0 ही है क्योंकि जो उपर से गिरेगी तो प्रानम्भीक वेग तो 0 होगा G की value आपको 10 दे रखी है और T आपको 0.6 दे रखा है तो उत्तार आ जाएगा 6 6 किसमें आएगा? मीटर पर सिकंड में आएगा तो मीटर पर सिकंड कहां पर लिखा गया? सिकंड उपर जाएगा तो मनेस में हो जाएगा तो सही आपसन कौन सा आपसन होगा? तीसरा वाला आपसन अगर आप लोग unit जानते होंगे तो unit सही इसको सही कर सकते थे सवाल लगाने की जुरूरत नहीं है तो जब आप एक्जाम में जाएं अगर आपको 6-6-6 सम्में दिखें तो unit को सही कर दीजेगा आप एक number आपका कहीं भी नहीं गया अरे गती पूछी नहीं आपसे गती तो गती किस में होती है? मीटर पर सिकेंड में होती है उसकी unit क्या होती है? एम एस अगर उपर जाएगे तो माने सोझाएगा सही कर देंगे अगर आपको फार्मूला याद भी नहीं होगा तब भी एक number आप ले जाएंगे 26 number question है किसी spring में इस्तिर बल 10 newton प्रति मीटर में परारंबी खिचाओ जो है 0.2 मीटर का है खिचाओ को 0.25 मीटर तक बदलने में इस दी उर्जा में ब्रदी लगबा केतनी होगी आपको बताना है बड़िया question है लगाने का प्रयास करिए माल या कोई spring इस प्रकार से बंदी है उसमें force जो लग रहा है 10 newton का force लगा है तो spring में जो तनाव हुआ है पहले 2.20 मीटर का था फिर इसके बाद अगर कहा रहा है खिचाओ थोड़ा और बढ़ा है तो 0.25 मीटर में आपको बताना ह k x square ये फार्मूला होता है जहां पर k की value आपको 10 newton प्रति मीटर दे रखी है और x जो है वो spring का खिचाओ है लेकिन इसमें 2 खिचाओ है पहले 0.20 मीटर है फिर 0.25 मीटर है तो हम लोग 1 को x1 माल लेते हैं 1 को x2 माल लेते हैं दोनों को घटा करकि उसकी रृद्धि को निक x2 इसको मानेंगे तो पहले बड़े वाले को रखेंगे x2 का square माइनस x1 का square तभी तो घट करके हमें उरे दीखवा पता चलेगा यह पांच बन जाएगा कट करके अगर इसको करेंगे 0.20 0.02625 माइनस यह ठीक है calculation आपको करना है 5 आजाएगा अगर आप इसको घटाएगे तो कितना आजाएगा 0.0225 मल्टिपल करेंगे तो 0.10000 आएगा तो 0.1 जो आएगा वो जूल में इसका उत्तर आएगा तो ब्रद्धी कितने की हुई 0.1 जूल की इस दीज़ा की ब्रद्धी हुई सही आप सुनों का दूसरा वाला आप्शन 27 नमर कोशन है यहाँ पर द्रबमान आपको 14 दे रखा है hydrogen का 1 दे रखा है chlorine का 35.5 दे रखा है तो ammonium chloride का आपको 8 द्रबमान निकालना है तो 8 द्रबमान निकालने के लिए आपको फर्मूला याद होना चाहिए ammonium chloride का केतना होता है NH4Cl यह फर्मूला होता है सब कुछ तो आपको उपर दे रखा है nitrogen 1 है तो 1 का परमान द्रबमान आपको 14 दे रखा है hydrogen 4 है एक का आपको 1 दे रखा है तो 4 का 4 होगा chlorine 1 है फर्मूले में तो 35.5 रख लेजे एक है दो होता दुगना कर लेते हैं 14,4,18 और 35 जोर दीजे तो कितन बन जाएगा 53,5 कौन सा आपसन सही होगा लाइस्ट वाला आपसन सही होगा तो फर्मूला इसमें आपको याद होना चाहिए और जतना हो माल लिजे कि जैसे कि हमने यहाँ पर NH4 है ना तो जब hydrogen 1 आपको दे रखाएगा तो 4 गुना कर देंगे माल लिजे कहीं पर chlorine Cl2 होता तो हम इसको दुगना कर देते हैं तो ये बात आपको धियान रखना पड़ेगा 28 नमर कोशन है लंबवत लटकते एक तार का एक सिरा निचले आखरी सिरे से 200 न्यूटन वजन से सगलंगन भार द्वारा तना हुआ है तो वजन ने तार को एक मिलीमीटर तना हुआ है तो त जो 200 न्यूटन से वस्ट उटंगी है तो उससे जो तार की लंबाई में ब्रद्धी हो गई वो एक 1 mm की 1 mm से तना है तार इस फोर्स को अगर हम नीचे की और टांगेंगे तो 1 mm से तार तना हुआ है तो तार में संग्रहित प्रस्तास्त उर्जा आपको बतानी है कैसे तार में संग्रहित प्रस्त उर्जा का फार्मूला होता है यह बराबर 1 by 2 f into x ठीक है इसके पहले मैंने आपको एक फार्मूला बता है इस प्रिंग वाला और यह बता रहे हैं तार का दोनों को याद रखीगा 1 by 2 फोर्स आपको दे रखा है 200 न्यूटन का x जो तार तना है वो x है कितना है 1 mm mm की बात करेंगे अगर हम लोग मीटर में चेंज करें तो 0.001 मीटर में आएगा तो यह तो 100 बन जाएगा कट करके और multiple करेंगे तो 0.1 0.1 बनेगा तो 0.1 किसमें होगा जूल में होगा इसमें वी देखी 0.1 जूल आया ठीक है और पहले मलें 0.1 जूल आ क्रोशन है, m दरव्मान की एक गेंद P गति से आगे बढ़ रही है तो गेंद की गते जूल ज़ुजा केतनी होगी? यह आपको बताना है तो आपको मालूम है मैंने आपको गति-जुजा का फार्मूला बताया है एक बटे दो मवी स्क्वेर होता है गति जुजा का फर्मूला लेकिन आपसे कहरा कि P गति से आगे बढ़ रही है तो यहाँ पर P जो है वो समवेग आपको दे रखा है तो समवेग में आपको इसको बताना है इस फर्मूले में आपसे नहीं पूचा है समवेग में आपसे पूचा है तो P बराबर होता है M V समवेग बराबर होता है मास मल्टिप्लाई वेग P बराबर M V होता है अगर हम दोनों तरफ स्क्वेर कर दें तो दोनों तरफ स्क्वेर इसमें भी होगा ठीक है और दुनों तरफ एक बटे दो का मल्टिप्लाई कर दें इधर भी एक बटे दो का इधर भी एक बटे दो का तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है एक बटे दो mv square एक m जो बचा उसको नीचे भेज दीजे एक बटे दो mv square जो है यह बन जागा kinetic energy ठीक है समझ में आ रहा है कहां पर हम लोग कैसे चेंज कर रहा है तो एक बटे दो mv square kinetic energy बन गया तो यही चीज आप से पूछिए p के पदों में तो p square बटे 2m देख रहे है ना p square बटे 2m जो है वो आप से पूचा है k e के बराबर है ठीक है सही आपसन लाश्ट वाल होगा एक बार फिर से समझ लीजिए p बराबर mv के होता है sum एक बराबर mv के होता है अगर हम दोन तरफ square करें तो इसमें भी square इसमें भी square होगा दोनों तरफ एक बटे 2 से multiply कर दें क्योंकि एक बटे 2 से हम लोग multiply कर रहे है हमको एक बटे दो mv square चाहिए तब ही तो kinetic energy भे हमको formula मिलेगा अब एक बटे दो mv square तो मिल गया लेकिन m यहाँ पर जादा है m जादा है तो यहाँ पर नीचे भेज दीजिए तो एक बटे दो mv square इधर मिल जाएगा तो यह kinetic energy बन जाएगा और p square by 2 m के पदो मिल जाएगा तो सही option कौनसा option होगा last one option बहुत बार यह question पूछा गया है इसलिए repeat करके आपको समझाने का प्रियास किया हूँ आप लोग याद रखिएगा direct कुछ लोग तो याद रखते हैं kinetic energy बराबर p square upon 2 m direct कुछ लोग याद रखते हैं अगर आपको याद हो जाए तो याद कलीजेगा नहीं एक जामें भूल जाएगा तो इसे करके आप निकाल लीजेगा आज का देखे तीस number question है आज का last question होगा निसेचन के बाद क्या बनता है निसेचन के बाद निसेचन के बाद जाइगोड बनता है जिसे हिंदी में यूगमनेच कहते हैं सही option होगा लाइस्ट वाला option तो यह हमने आपको तीस महत्वपूर साइंस के question कराएं जिसमें आपको धेस सारे हमने रुमेर्कस भी कराएं जो आपके आने वाले exam के लिए very very most defined question है आपने इन तीस question में कितने question सही की है कि आप पचीस question तक पहुँच पा रहे हैं अगर नहीं पहुँच पा रहे हैं तो हमने आपको धेस सारी science की वीडियोज कराई हैं ग्रुप D exam से पहले NTBC2 exam से पहले आपको इन सारी वीडियो को देखना है और लाश्ट में आपके लिए question छोड़े जा रहे हैं इसको आप लोग प्रियास करिएगा ये question देखिए आपके लिए छोड़े जा रहे हैं इनमें से कौन सा बल से सम्मंदित नहीं है चार unit आपको दे रखी है तीन बलकी है एक नहीं है उसी को आपको comment box ने बताना है ठीक हैं बता सकते हैं आप लोग simple सा question आपके लिए छोड़े जा रहे हैं नहीं आगए तो नेस्ट वाली वीडियो में चर्चा करेंगे और आपने इन 30 प्रिष्णों में कितने प्रिष्ण के सही सही जवाब दी है आप comment box में कह सकते हैं अगर आपको ये स्रीज अच्छी लगती है तो आप comment box में कह सकते हैं जतनी आप कहेंगे उतनी आपको science special की ये स्रीज हम चलाने का प्रयास करेंगे 25 question तक आपका लच्छ होना चाहिए कि exam होते होते तक आपको 30 तक पहुँच रहा है लेकिन अभी आप 25 पहुँचिए क्योंकि आपको मेहनत करनी है अपकी बार merit बढ़नी है चाहें TPC2 की बात करें चाहें group D exam की बात करेंगे हर साल जितने साल आपको exam बढ़ता जाएगा आगे उतनी merit का खेल होता जाएगा इसलिए कहीं भी आपको गलती नहीं करनी है किसी पेशन में डाउट होता है कमेंट बाकस में आप बोल सकते हैं मिलते हैं नेस्टी वीडियों बहुत बहुत धन्यवाद